कूदे जो पीएससी मा होगे बाबा। दिन रात पढ़ना है मचाबो धमाल। काबर ले थसरे टेंशन, अरे काबर ले थसरे टेंशन, जब अफसर बन के तय करबे धमाल।
ये कैसे होगा सर?
हेलो स्टूडेंट्स, आज की इस कक्षा में आप सभी का स्वागत है। पिछली कक्षा में हम परिवार एवं मित्र देख रहे थे, जो हमारा एक महत्वपूर्ण थीम था। आज जो हमारा टॉपिक होगा वो भोजन और पोषण होगा। यहाँ से हमारी कक्षा की शुरुआत होगी। अगर हम बात करें भोजन और पोषण की, तो आप सभी जानते हैं कि भोजन क्या होता है, हमारे ऊर्जा का स्रोत होता है। हमें ऊर्जा किससे मिलती है? भोजन से मिलती है, जिसमें हमें विभिन्न प्रकार के पोषक तत्व देखने को मिलते हैं। हमारा जो सवाल होता है, अगर आप सी टेट हो या किसी भी स्टेट का टेट देखेंगे तो कहीं ना कहीं इस रूप में आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा। कभी बीमारियों से सवाल पूछ लेता है, कभी इसकी कमी से होने वाले रोग से पूछ लेता है, कभी-कभी क्या होता है कि अगर इस चीज की कमी है तो हम क्या खाएं तो ये पूर्ति होगा। तो ये सारे सवाल आपको देखने को मिलेंगे, तो ये हम करते चलेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। पृथ्वी के समस्त जीव जंतुओं को ध्यान दीजिएगा, पृथ्वी के समस्त जीव जंतुओं को जीवित रहने के लिए किसकी आवश्यकता होती है? एनर्जी की आवश्यकता होती है, ऊर्जा की आवश्यकता होती है। और ये ऊर्जा हमें कहाँ से मिलती है? और यह ऊर्जा हमें भोजन से प्राप्त होती है। निश्चित रूप से इनके भोजन का स्रोत भिन्न भिन्न होता है, जो इनके ऊर्जा का स्रोत होता है। आप सभी जानते होंगे कि हमारे पृथ्वी में विभिन्न प्रकार के जीव निवास करते हैं, उन सभी का भोजन अलग-अलग होता है, किंतु भोजन मुख्य रूप से किस रूप में कार्य करती है? तो ऊर्जा के स्रोत के रूप में कार्य करती है। इस प्रकार ये कहा जा सकता है कि भोजन फूड वह खाद्य पदार्थ है जो जीवों को क्या करती है? ऊर्जा प्रदान करती है। बिना ऊर्जा के हम क्या हैं? जीरो हैं, किसी काम के नहीं हैं। वैसे तो मैथ्स में जीरो का बहुत महत्व है, लेकिन अगर हम कहें अगर हमें ऊर्जा ना मिले, अगर हमें भोजन ना मिले तो हम किसी भी रूप में कार्य नहीं कर सकते। ना तो हम मानसिक रूप से स्ट्रांग हो सकते हैं, ना तो हम शारीरिक रूप से स्ट्रांग हो सकते हैं। तो इसीलिए भोजन बहुत जरूरी है।
फूड डिक्शनरी के अनुसार, अब देखिए यहाँ पर क्या है, आपके भोजन की परिभाषा दी हुई है। याद रखिएगा फूड डिक्शनरी के अनुसार आपका भोजन का परिभाषा क्या है पूछ सकता है, क्योंकि अभी तक ये पूछा नहीं है। यह वह पौष्टिक पदार्थ है जो किसी जीव के शरीर में गृहीत व शोषित होकर उसकी वृद्धि का कार्य टूट फूट से मरम्मत और जीव जीवित रहने की विभिन्न क्रियाओं को संचालित करता है, भोजन कहलाता है। तो भोजन क्या करता है, सबसे पहले हम भोजन ग्रहण करते हैं, फिर विभिन्न प्रकार की क्या होती है प्रक्रिया होती है, पाचन होता है, अवशोषण होता है, स्वांगीकरण होता है। इन सब प्रक्रियाओं से होकर हमारा जो ऊर्जा का प्रकार है वो होकर गुजरता है और अंत में हमें इससे क्या मिलती है, ऊर्जा मिलती है। तो फूड डिक्शनरी के अनुसार क्लियर हुआ। तो ऑल ओवर जब हम हमारा जटिल पदार्थों का सरल पदार्थों में टूटना, क्योंकि इसी से हमें ऊर्जा मिलती है, तो यही फूड डिक्शनरी के अनुसार हमारा क्या है, ऊर्जा का, भोजन का परिभाषा है। पृथ्वी पर भोजन निर्माण की प्राथमिक कार्य किसके द्वारा होती है, याद रखिएगा पौधों के द्वारा किया जाता है। भोजन निर्माण का कार्य सर्वप्रथम किसके द्वारा किया जाता है, तो भोजन निर्माण का सर्वप्रथम कार्य पौधों के द्वारा होता है। ये प्राथमिक होते हैं। आप सभी जब प्रकाश संश्लेषण की क्रिया पढ़ रहे थे तो आप सभी ने देखा था कि कैसे ये प्रकाश संश्लेषण की क्रिया द्वारा क्या करते हैं, अपना भोजन बनाते हैं पौधे। और हम क्या होते हैं, इन पर निर्भर होते हैं, चाहे वो शाकाहारी जीव हो चाहे वो मनुष्य हो, हम सभी क्या होते हैं, इन पर निर्भर होते हैं। तो ये क्या होते हैं, हमारे पृथ्वी पर भोजन निर्माण के प्राथमिक कारक होते हैं या प्राथमिक कार्य करने वाले पौधे होते हैं। क्लियर हुआ? आगे बढ़ेंगे। जिस पर सभी जीव क्या होते हैं, प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से निर्भर रहते हैं। पौधों के बिना हम अपने अस्तित्व की कल्पना नहीं कर सकते हैं। ये हमारे जीवन की एक क्या है, महत्वपूर्ण इकाई है। भोजन के उत्पादन का स्रोत मुख्य रूप से दो रूपों में देखा जाता है। अब अगर हम बात करें बेसिकली तो भोजन हमें किन रूपों में देखने को मिलता है, तो मुख्य रूप से दो रूपों में। सबसे पहले पादप उत्पाद, पादपों से मिलने वाले उत्पाद या प्लांट से मिलने वाले जो प्रोडक्ट्स होते हैं, जो पौधों से मिलने वाली चीजें होती है ना, चाहे फल फूल हो, चाहे भाजी आप खाते हो, चाहे कोई भी चीज हो, फल हो, सब्जियां हो, चाहे कुछ भी हो, वो हमें किससे मिल रही है, पौधों से मिल रही है। तो पहला क्या हो गया आपका, पहला हो गया पौधों से मिलने वाले उत्पाद, तो जिसे हम क्या कहेंगे, पादप उत्पाद कहेंगे। सब्जी हो, आप यहाँ पर फल फूल देख रहे होंगे, ये सभी हमसे, दूध भी हो गया, दूध तो एनिमल में आएगा, तो ये क्या होते हैं आपके पादप उत्पाद होंगे। दूसरा आपका कौन सा उत्पाद कहलाएगा, ये क्या है आपके पौधों से मिलने वाले उत्पाद है। आप इमेज के थ्रू इसको अच्छे से देख सकते हैं। विभिन्न प्रकार की यहाँ पर आपको सब्जियां दिखाई दे रही होंगी, यहाँ पर आपको फ्रूट्स भी दिख रहे होंगे, तो ये सभी क्या है आपके पादप उत्पाद हैं।
ये भी क्या है आपके पादप उत्पाद है। सीड्स भी ये किससे मिल रहा है आपको? ये सब आपको कहाँ से मिल रहे हैं? पौधों से मिल रहे हैं। आप चावल हो गया, गेहूं हो गए, सब किससे मिल रहे हैं आपको? पौधों से मिल गया। आलू प्याज हो, कुछ भी हो, ये सभी आप किससे देख रहे हैं? पौधों से। तो ये क्या हो गए? पादप उत्पाद हो गए। अर्थात पौधों से मिलने वाला जो उत्पाद होता है उसे हम क्या बोलते हैं? पादप उत्पाद कहते हैं। दूसरा है आपका जंतु उत्पाद। जंतुओं से मिलने वाले उत्पाद जैसे आपका हो गया दूध हो गया, चाहे आपका मछली, मछली भी क्या है आप खाते हैं, मांस हो गया, अंडा हो गया, चाहे आप क्या कह सकते हैं, ये दूध हो गया, अंडा हो गया, ये सभी चीजें क्या होते हैं आपके जंतु उत्पाद होते हैं। कई सारे ऐसी चीजें मिलती हैं, आप कई सारी कंट्री में देखेंगे कि जंतुओं से विभिन्न प्रकार की चीजें बनाई जाती हैं जिसको खाया जाता है, जिसका उपयोग किया जाता है। तो ऑल ओवर अगर हम देखें बेसिकली तो हमें क्या समझ में आया? हमें ये समझ में आया कि हमें जो उत्पाद, जो हम भोजन का उत्पाद देखते हैं वो दो रूपों में मिलता है, एक तो पादप उत्पाद से, एक जंतु उत्पाद से। आगे बढ़ेंगे आप, ये सभी आप चिकन अगर हम बात करें, एक बार देखना चाहेंगे तो आप देख सकते हैं सी फूड आप बहुत ज्यादा जो लोग खाते हैं, बाहर के लोग, हमारे इंडिया में तो ये चीजें कम है, ये कल्चर कम है, वो बात अलग है कि अब इसका भी विस्तार होने लग गया है। हमारे इंडिया में ज्यादातर क्या होता है, पादप उत्पाद का यूज किया जाता है। लेकिन आपके कुछ देश जैसे चाइना, वहां पर किसका उपयोग सबसे ज्यादा होता है? जंतु उत्पाद का सबसे ज्यादा प्रयोग किया जाता है। तो हमें उत्पाद दो रूपों में मुख्य रूप से मिलता है, जो हमारे भोजन है वो हमें दो रूपों में, एक तो एनिमल से, एक तो प्लांट से। ये भी क्या है आपके एग्जाम्पल है। चलिए पोषक तत्व की समान जानकारियां, ठीक है, हमने भोजन की बात करी कि भोजन से हमें क्या मिलती है, ऊर्जा मिलती है। विभिन्न प्रकार के जीव होते हैं, उनका भोजन स्रोत अलग होता है, किंतु उद्देश्य क्या होता है, ऊर्जा प्राप्त करना होता है। भोजन का जो उत्पाद होता है वो हमें दो रूपों में देखने को मिलता है, एक तो जंतु उत्पाद और एक तो पादप उत्पाद। ये क्लियर हुआ। अब हम क्या देखेंगे, हम पोषक तत्व को समझेंगे कि पोषक तत्व की सामान्य जानकारी देखेंगे। चलिए क्या है ये समझेंगे। पोषक तत्व वह अनिवार्य अंश है जो हमारे शरीर को सही तरीके से कार्य करने के लिए चाहिए होते हैं। ठीक है, भोजन तो हमने देखा कई प्रकार से होते हैं, लेकिन सही मात्रा में कितना होना चाहिए, कहीं ज्यादा ना हो कहीं कम ना हो। कभी-कभी क्या होता है, भोजन के नाम पर हम क्या करते हैं, अनावश्यक चीजों को ग्रहण करते हैं, तो ये भी क्या करता है, हमें नुकसान पहुंचाता है। हमें इस चीज का ध्यान रखना है कि उस पोषक तत्व से, उस भोजन से हमें प्रॉपर ऊर्जा मिल रही है कि नहीं, या हमारे शरीर को उससे किसी प्रकार की हानि तो नहीं हो रही है। तो ये ऊर्जा का एक क्या है, प्रमुख स्रोत है।
ये तत्व हमें ऊर्जा प्रदान करते हैं, हमारी वृद्धि और मरम्मत में सहायक होते हैं। किसकी बात हो रही है यहाँ पर? पोषक तत्वों की बात हो रही है कि पोषक तत्व क्या करते हैं, हमें ऊर्जा प्रदान करते हैं, हमारी वृद्धि और मरम्मत में सहायक होते हैं और शरीर के सभी मौलिक प्रक्रियाओं को संचालित करने में मदद करते हैं। पोषक तत्व वह मौलिक अंश होते हैं जिनकी हमारे शरीर को जरूरत होती है ताकि वह सही तरीके से कार्य कर सके। तो ये किसकी बात हो गई? ये बात हो गई आपके पोषक तत्व की। आगे बढ़ेंगे। सभी पोषक तत्व ऊर्जा प्रदान नहीं करते, लेकिन किसी न किसी रूप में आवश्यक होते हैं। इन पोषक तत्वों को दो श्रेणियों में बांटा गया है। इससे पहले हमने क्या देखा? इससे पहले हमने भोजन देखा, हमने जाना कि भोजन दो हमें रूपों में मिलता है, ठीक है, चाहे वो पादप के रूप में हो या हमें जंतु के रूप में हो। फिर हमने देखा भोजन के लिए पोषक तत्व भी जरूरी होते हैं, क्योंकि भोजन में ही हमारे हमें क्या मिलते हैं, विभिन्न प्रकार के पोषक तत्व देखने को मिलते हैं। लेकिन जरूरी नहीं है कि सारे पोषक तत्व ही हमें ऊर्जा दे, तब भी वो हमारे शरीर के लिए क्या होते हैं, अत्यंत आवश्यक होते हैं, चाहे भले ही वो हमें कम मात्रा में मिले। तो यहाँ पर उसी की बात हो रही है। सबसे पहला है मैक्रो पोषक तत्व। मैक्रो पोषक तत्व का मतलब क्या होता है? यहाँ पर हम बात करें तो मैक्रो पोषक तत्व जिसे हमें बड़ी मात्रा में, मैक्रो मतलब बड़ी मात्रा में, ऐसे पोषक तत्व जिनकी जरूरत हमें बड़ी मात्रा में पड़ती है उसे हम क्या कहते हैं, मैक्रो पोषक तत्व कहते हैं। यहाँ ध्यान देखेंगे, ध्यान देंगे, मैक्रो न्यूट्रिएंट्स वे पोषक तत्व हैं जिन्हें हमें बड़ी मात्रा में आवश्यकता होती है, जो हमें ऊर्जा प्रदान करते हैं। ये क्या करते हैं, हमें ऊर्जा प्रदान करते हैं, इसीलिए इसकी आवश्यकता हमें क्या होती है, अधिक मात्रा में होती है। एग्जाम्पल है आपका वसा, प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट। तो इसकी आवश्यकता हमें क्या होती है, अधिक मात्रा में होती है, इसीलिए इसे हम क्या कहते हैं, मैक्रो पोषक तत्व या मैक्रो न्यूट्रिएंट्स कहते हैं। चलिए दूसरा है आपका माइक्रो पोषक तत्व। नाम से ही स्पष्ट हो रहा है, माइक्रो जिसकी आवश्यकता हमें क्या होती है, कम मात्रा में पड़ती है, उसे हम क्या कहते हैं, माइक्रो पोषक तत्व कहते हैं। माइक्रो को हम आप सुनते होंगे माइक्रोस्कोप, माइक्रो है ना, सूक्ष्मदर्शी देखते होंगे, तो माइक्रो का मतलब क्या होता है, सूक्ष्म होता है, तो इसलिए हम इसे क्या कहते हैं, माइक्रो। तो सूक्ष्म पोषक तत्व भी कह सकते हैं, या सूक्ष्म पोषक तत्व वे पोषक तत्व हैं जिनकी आवश्यकता हमें क्या होती है, बहुत कम मात्रा में होती है, लेकिन होती ही है। ऐसा नहीं है कि कम मात्रा में होती है तो मतलब नहीं भी होगा तो चलेगा, नहीं, इसकी जरूरत हमें होगी भले ही सूक्ष्म मात्रा में हो। सूक्ष्म पोषक तत्व वो पोषक तत्व है जिनकी आवश्यकता जीवन भर लेकिन शरीर को कम मात्रा में आवश्यकता होती है। सूक्ष्म पोषक तत्वों में ज्यादातर विटामिन और खनिज होते हैं और समान रूप से ये क्या होते हैं, महत्वपूर्ण होते हैं। जितने आपके मैक्रो पोषक तत्व महत्वपूर्ण होते हैं वैसे ही आपके माइक्रो पोषक तत्व महत्वपूर्ण होते हैं। जितने आपके प्रोटीन, विटामिन जितने प्रोटीन आपका कार्बोहाइड्रेट और वसा होता है, उतना ही आपका खनिज और क्या होता है, विटामिन होता है। भले ही दोनों के मात्रा में अंतर देखने को मिलता है। हमें आपका प्रोटीन हो गया, आपका कार्बोहाइड्रेट हो गया और वसा हो गया, भले इनकी मात्रा अधिक होती है, लेकिन अगर हम इनकी बात करें खनिज और आपके विटामिन की, तो इनकी मात्रा भी बहुत ज़्यादा क्या है, ज़रूरी है। अगर ये ना मिले ना तो हमें विभिन्न प्रकार की क्या होती है, बीमारियां होती हैं। आप जानते होंगे कि विटामिन बी की कमी से बेरी बेरी होता है, डी की कमी से रिकेट्स होता है, सी से स्कर्वी होता है। तो ये सब किसकी कमी के कारण होता है, विटामिन की कमी के कारण होते हैं। तो ऐसे कई रोग होते हैं, अगर ये हमें सही मात्रा में सही समय में ना मिले तो हम क्या करते हैं, कई सारे रोगों की सामना करते हैं। चलिए, सबसे पहले अगर हम पोषक तत्व की बात करें तो कौन सा है आपका, कार्बोहाइड्रेट्स है। अब कार्बोहाइड्रेट की हम बात करें तो क्या होता है, तो कार्बोहाइड्रेट हमें क्या करता है, ऊर्जा देता है। तो आज हम जानेंगे कार्बोहाइड्रेट के बारे में। अब देखिए, अगर पोषक तत्व से सवाल बन रहे हैं तो यहाँ से सवाल बाहर नहीं जाएगा। आप इतना पढ़ लेंगे तो आपका निश्चित रूप से सवाल बाहर नहीं जाएगा, आप सारे सवाल अटेंड कर लेंगे। हमारे शरीर को ऊर्जा मुख्य रूप से कार्बोहाइड्रेट से मिलता है। गेहूं, ज्वार, मक्का, बाजरा, मोटे अनाज तथा चावल। आपका ये क्या है, गेहूं है, और ये आपका मक्का, ज्वार, बाजरा, मोटे अनाज तथा चावल, दाल तथा जड़ों वाली सब्जियों में कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है। जड़ों वाली सब्जियां कौन से है, जैसे आपका पालक हो गया, पालक में जड़ होता है, मेथी में भी होता है, आपका लाल भाजी में भी होता है। बहुत सारे ऐसी भाजियां होती हैं, जड़ों वाली जो सब्जियां होती हैं, ये तो भाजी का श्रेणी हो गया, ठीक है। इसमें और भी आपके पोषक तत्व देखने को मिलेंगे। आप आलू देख लीजिए, प्याज देख लीजिए, है ना, तो इन सभी में भी आपको क्या देखने को मिलेगा, कार्बोहाइड्रेट प्रॉपर देखने को मिलेगा। स्वस्थ भोजन में कार्बोहाइड्रेट पशु और पौधे दोनों स्रोतों से युक्त होते हैं। याद रखिएगा, जरूरी नहीं है कि कार्बोहाइड्रेट हमें सिर्फ किससे मिले, पौधों से मिले। कार्बोहाइड्रेट हमें पौधे और जंतु दोनों से मिलते हैं। जैसे आलू, भुट्टा, दूध के उत्पाद, ताजा फल, सब्जियां, ये क्या हो गए आपके, ये सभी आपके पौधों के उत्पाद हो गए, ठीक है, जिनसे हमें क्या मिलता है, कार्बोहाइड्रेट मिलता है। इसी प्रकार अस्वस्थकर भोजन जैसे दूध के उत्पाद तो आपका जंतु का हो जाएगा, ठीक है, तो यहाँ पर जंतु और पौधे दोनों हैं, तो ये क्या होते हैं, हमारे लिए स्वस्थ होते हैं, मतलब हेल्थ के लिए अच्छे होते हैं। इसी प्रकार अब देखिए, कार्बोहाइड्रेट जो होता है ना, वो हमें जो हमारे शरीर के लिए अच्छे होते हैं, जो हमारे शरीर को स्वस्थ रखते हैं उनसे भी मिलता है, और जो हमारे शरीर को अस्वस्थ रखते हैं उनसे भी हमें कार्बोहाइड्रेट मिलता है। कौन-कौन से ऐसे तत्व हैं, तो आपके हैं जैसे सफ़ेद ब्रेड, आप लोग जो ब्रेड खाते होंगे, आप देखते होंगे पैकेट में अक्सर देखने को मिलता है, है ना, तो ये आपका ब्रेड में भी देखने को मिलता है ये।
दूसरा है आपका कृत्रिम चीनी, पेस्ट्री, आप हमेशा केक वाला खाते होंगे पेस्ट्री, सोडा आदि में भी ये पाया जाता है, जो हमारे हेल्थ के लिए क्या होता है, जो हमारे हेल्थ के लिए हार्मफुल होता है, जो नुकसानदायक होता है। तो इससे भी हमें क्या मिलता है, कार्बोहाइड्रेट। आप लोग बर्गर, पिज्जा, पेस्ट्री और ये आप सफ़ेद ब्रेड ये सब भी खाते हैं ना, तो ये इसमें भी कार्बोहाइड्रेट होता है नो डाउट, लेकिन ये हमारे हेल्थ के लिए क्या होते हैं, अच्छे नहीं होते हैं, नुकसानदायक होते हैं। अच्छा, अब कार्बोहाइड्रेट की बात आ रही है तो एनसीईआरटी में यहाँ से भी आपके ना आ, सवाल बनते हैं। यहाँ पूछा जाता है कि कौन सा खाद्य पदार्थ किस देश से लाया गया है, तो इसको भी ध्यान दीजिएगा। मिर्ची, आलू, टमाटर, अमरूद ये कहाँ से आया है आपके? दक्षिण अमेरिका से आया है। सवाल पूछता है, मिर्ची से सवाल पूछा है आपका। अगर आप सवाल उठाकर देखेंगे कि मिर्ची जो अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण है, ये किस देश के द्वारा लाया गया है, तो याद रखिएगा किसके द्वारा लाया गया है, दक्षिण अमेरिका के द्वारा लाया गया है। भिंडी, कॉफी कहाँ से आया है? अफ्रीका से आया है। आज कॉफी, कॉफी के बिना हम कोई काम नहीं करते हैं। कुछ लोग शौक से पीते हैं, कोई लोग हार्ड वर्क करने के लिए पीते हैं, कोई ज़्यादा देर तक काम करने के लिए पीते हैं, रात को हम लोग पीते हैं, शौक में भी पीते हैं। तो कॉफ़ी भी कहाँ से आया आपका? अफ्रीका से आया है। गोभी और मटर ये बहुत ही बेहतरीन सब्जियों में से एक माना जाता है। आप देखते होंगे गोभी मटर ये हमेशा इसका जो रेट होता है बाकी सब्जियों का अपेक्षा महंगा होता है। तो ये कहाँ से लाया गया है? तो ये यूरोप से लाया गया है। सोयाबीन घर घर में देखने को मिलेगा। अगर आप टिफिन लेते होंगे मेस से तो आपको सोयाबीन के बिना खाना मिल जाए ऐसा पॉसिबल ही नहीं है। तो सोयाबीन बहुत महत्वपूर्ण है। सोयाबीन आपको देखने को मिलता है। ये कहाँ से आया है? ये चीन से आया है। अब बात करें बैंगन, मूली, सेम, करेला, आम, संतरा, बेर, केला, पालक, परवल, टिंडा, मेथी, ये सब कहाँ से हैं? ये हमारे प्यारे भारत से हैं। चलिए आगे बढ़ेंगे। अब बात करते हैं हम किसकी? प्रोटीन की। ये क्या हो गया हमारा? कार्बोहाइड्रेट हो गया। अब हम बात करेंगे प्रोटीन की। प्रोटीन हमें मुख्य रूप से कहाँ से मिलता है? दाल से मिलता है, है ना, सोयाबीन से मिलता है। तो ये आप लोग देखते होंगे जो ज्यादा वर्कआउट करते हैं वो लोग इसे अधिक खाते हैं। प्रोटीन एक प्रमुख पोषक तत्व है जो एक जटिल कार्बनिक पदार्थ है और ये हमारे शरीर के विकास, संरचना और कार्यों के क्रियान्वयन के लिए आवश्यक है। उसमें हमने पढ़ा था कि कार्बोहाइड्रेट मुख्य रूप से हमें क्या करती, ऊर्जा प्रदान करती है, लेकिन जो प्रोटीन होती है वो क्या करती है, हमारे शरीर के विकास के लिए, संरचना और कार्यों के क्रियान्वयन के लिए क्या होती है, महत्वपूर्ण होती है। ये किससे ब-, किसकी बनी होती है? तो ये अमीनो अम्ल की बनी होती है। आप लोगों ने पढ़ा होगा प्रोटीन अमीनो अम्ल की बनी होती है या एसिड की बनी होती है। अमीनो एसिड में क्या क्या होता है आपका? कार्बन होता है, हाइड्रोजन होता है, ऑक्सीजन होता है और नाइट्रोजन होता है। याद रखिएगा। तो ये 20 अमीनो अम्ल से बनी होती है। प्रोटीन में 20 अमीनो अम्ल होते हैं, जिसमें से 9 अमीनो अम्ल क्या होते हैं, अनिवार्य होते हैं।
अनिवार्य अमीनो एसिड वे अमीनो एसिड हैं जो शरीर द्वारा नहीं बनाए जा सकते तथा उन्हें भोजन से प्राप्त करना आवश्यक है। अब देखिए यहाँ पास हमें किसकी आवश्यकता है? प्रोटीन की आवश्यकता है, ठीक है। प्रोटीन किससे मिलकर बना है? 20 अमीनो अम्ल से मिलकर बना है। अब 20 में से जो 11 अमीनो अम्ल है वो तो हमें क्या हो जा रहा है, कहीं ना कहीं किसी किसी ना रूप में कवर हो जा रहा है, ठीक है, मिल जा रहा है। लेकिन आपका जो नौ अमीनो अम्ल है वो क्या होते हैं, हमारे शरीर के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण होते हैं, इसीलिए हमें क्या करना होता है, इसे हमें भोजन से प्राप्त करना होता है। ठीक, क्लियर हुआ? तो प्रोटीन में क्या होता है, ये हमारे शरीर की संरचनात्मक निर्माण के लिए महत्वपूर्ण होता है और ये नौ अमीनो अम्ल जो होते हैं वो हमें भोजन से प्राप्त करने होते हैं। चलिए, प्रोटीन के मुख्य स्रोत कौन-कौन से हैं, तो याद रखिएगा प्रोटीन के शाकाहारी स्रोत देखेंगे सबसे पहले, ठीक है। हमने क्या देखा, कार्बोहाइड्रेट भी हमें दो रूपों में मिलता है, दो स्रोतों से मिलता है, एक तो पादप से, एक जंतु से। वैसा ही आपका क्या होता है, प्रोटीन होता है। प्रोटीन भी हमें मुख्य रूप से दो रूपों में मिलता है, एक तो शाकाहारी में और एक आपका क्या हो गया, मांसाहारी में, ठीक। एक हो गया आपका शाकाहारी, एक हो गया मांसाहारी। अब याद रखिएगा, चना, मटर, मूंग दाल, मसूर दाल, उड़द दाल, सोयाबीन, राजमा, लोबिया, गेहूं, मक्का, अरहर दाल, काजू, बादाम, कद्दू के बीज, शीशम, दूध इत्यादि या आदि, ये क्या होते हैं आपके प्रोटीन के स्रोत होते हैं जो शाकाहारी की श्रेणी में आते हैं, ठीक है। चलिए, प्रोटीन के मा, मांसाहारी स्रोत क्या हैं आपके? मांस, चाहे आप किसी का भी मांस खा रहे हो, है ना, किसी भी एनिमल्स का, आपका मछली हो, अंडा हो, यकृत हो, आप चिकन वगैरह भी खा रहे हैं तो इन सभी से क्या होता है, आपको प्रोटीन मिलता है। अगर आप स्पोर्ट्स करते होंगे तो आपका जो गाइडेंस करने वाला होता है वो अक्सर आपसे कहता है कि आप जो चिकन होता है उसको आप उबाल कर खाओ, है ना, तो उससे आपको क्या मिलेगा, डायरेक्ट मिलेगा जो भी प्रोटीन होगा। चलिए, प्रोटीन के लाभ, क्या लाभ मिलता है हमें प्रोटीन से? तो प्रोटीन से त्वचा, रक्त, मांसपेशियों तथा हड्डियों की कोशिकाओं के विकास के लिए आवश्यक होते हैं। ये हमारे ऊर्जा स्तर को बनाए रखने में मदद करते हैं, स्वस्थ मस्तिष्क के लिए आवश्यक होते हैं। प्रोटीन शरीर के हार्मोन, एंजाइम, ऊतकों, ये लॉन्ग टर्म तक हमें क्या देता है, ऊर्जा देता है। इसका असर तुरंत नहीं दिखता है, लेकिन बाद में हमें प्रोटीन का असर दिखता है, जो इसीलिए ये हमारे लिए क्या होता है, अत्यंत महत्वपूर्ण होता है। प्रोटीन शरीर के हार्मोन, एंजाइम, ऊतकों और कोशिकाओं के संरचनात्मक घटक बनाते हैं, साथ ही उनका मरम्मत भी करते हैं। यही क्या करेंगे, हार्मोन बनाएंगे, एंजाइम बनाएंगे, ऊतकों और कोशिकाओं का निर्माण करेंगे, साथ में उनका क्या करेंगे, मरम्मत भी करेंगे। कौन? आपके प्रोटीन।
प्रोटीन की कमी से कौन सा रोग होता है, याद रखिएगा, अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। तो प्रोटीन की कमी से क्वासिओस्कर, आपका क्वासिकोर रोग होता है, ये अक्सर पूछा जाता है। प्रोटीन ज्यादा लेने से पाचन तंत्र कमजोर होने लगता है और व्यक्ति को कब्ज, डायरिया जैसे रोग हो सकते हैं। याद रखिएगा, कोई भी चीज तब तक आपके लिए अच्छी है जब तक वो एक सीमा तक हो। सीमा के बाद या एक सीमा से ज्यादा कोई भी चीज हानिकारक होती है, चाहे वो आपका अमृत ही क्यों ना हो। अब देखिए, आप प्रोटीन आपके हेल्थ के लिए जरूरी है, लेकिन अगर आप उसको ज्यादा मात्रा में लेते हैं तो उससे भी आपको क्या होगी, बीमारियां होंगी। तो इसकी भी एक क्या होती है, निश्चित मात्रा होती है। अगला है आपका विटामिन्स। ये भी बहुत ज़्यादा, भले ही हमें कम मात्रा में इसकी आवश्यकता होती है, पर ये भी क्या होते हैं, हमारे शरीर के लिए अत्यंत आवश्यक होते हैं। विटामिन हमें कई सारी चीज़ों से मिलते हैं, ठीक है। खून की कमी हो जाती है तो उसके लिए हमें सजेस्ट किया जाता है, विटामिन ए की कमी होती है तो। अगर आपका बाल ज़्यादा झड़ रहा है तो विटामिन ई का कैप्सूल दिया जाता है, आप देखते होंगे, है ना, विटामिन ई का कैप्सूल। साथ ही सूर्य की रोशनी हमें कहाँ से मिलती है, विटामिन डी का स्रोत होता है आपका सूर्य का रोशनी, तो इसलिए विटामिन बहुत ज़्यादा जरूरी होते हैं। विटामिन भोजन के अवयव हैं जिनकी सभी जीवों को अल्प मात्रा में आवश्यकता होती है। रासायनिक रूप से ये कार्बनिक यौगिक होते हैं, जो उस यौगिक को विटामिन कहा जाता है जो शरीर द्वारा पर्याप्त मात्रा में स्वयं उत्पन्न नहीं किया जा सकता, बल्कि भोजन के रूप में लेना इन्हें आवश्यक होता है। तो विटामिन लेना क्या होता है, अति आवश्यक होता है। आप देखते होंगे विटामिन डी, अगर कोई धूप पास नहीं बैठता है, धूप की रोशनी में नहीं रहता है, सूरज की रोशनी में, तो उसके हाथ पैर अकड़ने लगते हैं, हड्डियों पर उसका क्या करता है, बुरा प्रभाव पड़ता है। तो सूर्य की रोशनी भी क्या है, जरूरी है। आहार में किसी भी विटामिन की कमी किसी भी बीमारी का क्या है, न्योता है। अगर आप में, आप बहुत सारे विटामिन देखते हैं, अगर उनमें से कोई भी विटामिन कम हो रहा है तो आपको क्या करना पड़ेगा, रोगों का सामना करना पड़ेगा। दरअसल विटामिन का मुख्य स्रोत हमारे भोजन को ईंधन में बदलना है। ये क्या करता है, भोजन को ईंधन में बदलता है, जिससे शरीर में खाया हुआ खाना ठीक से पच सके, शरीर को सही रूप में एनर्जी मिल सके और साथ ही शरीर को निरोग रख सके। हमारे खाने में उपलब्ध सभी पौष्टिक तत्वों का लाभ भी शरीर को सही ढंग से मिल सके, यह काम भी किसका है, विटामिन ही है। हमारे पोषक तत्वों के द्वारा हमें सही से क्या मिल सके, सही से हमें ऊर्जा मिल सके, ये सही दिशा में जाए, इसका ध्यान भी कौन रखेगा, आपका विटामिन ही रखेगा। भले ये कम मात्रा में होता है लेकिन अत्यंत आवश्यक होता है। खनिज तत्वों का भी वही हाल है। आपके जो छोटे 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 थोड़े बहुत आपके खनिज मिलते हैं ना, वो भी शरीर के लिए अत्यंत आवश्यक होते हैं। अगर हम विटामिन्स के प्रकार के बात करें, यहाँ से आपके सवाल बनते हैं, आप क्वेश्चन उठा कर देखेंगे तो विटामिन से आपको सवाल देखने को मिलेगा। 2020 का एक सवाल आया था, उसमें डायरेक्ट पूछा गया था विटामिन बी वन की कमी से होने वाला रोग, याद रखिएगा बेरी बेरी होता है उससे।
विटामिन कुल तेरह प्रकार के होते हैं और सभी विटामिन को मुख्य दो भागों में बांटा गया है। एक भाग क्या होता है? वसा में घुलनशील। वसा में घुलनशील विटामिन क्या होते हैं? जो वसा में घुल जाते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? वसा में घुलनशील विटामिन। और दूसरा होता है पानी में घुलनशील विटामिन। जो विटामिन वसा में घुलनशील होते हैं वो शरीर में क्या करते हैं? फैट में घुल जाते हैं। और जो पानी में घुलनशील होते हैं वो शरीर में मौजूद पानी में घुल जाते हैं। तो याद रखिएगा, विटामिन आपके दो प्रकार के होते हैं, एक तो वसा में घुलनशील और एक आपके पानी में घुलनशील। सबसे पहले हम बात करेंगे वसा में घुलनशील विटामिन और आपके जो जल में घुलनशील विटामिन होते हैं वो कितने होते हैं। तो टोटल ये कितने होते हैं? तेरह विटामिन होते हैं। अगर हम बात करें तो वसा में घुलनशील विटामिन शरीर के रक्त में पहुंचकर उसे क्या करते हैं? एनर्जी देते हैं। याद रखिएगा, जो विटामिन आपकी वसा में घुलेंगे वो हमारे रक्त में पहुंचकर हमें क्या करेंगे? ऊर्जा प्रदान करेंगे। और जो पानी में घुलेंगे विटामिन वो क्या करेंगे? पानी में घुलकर किडनी के द्वारा बाहर हो जाएंगे। तो दोनों ही विटामिन अपने आप में क्या महत्वपूर्ण है। अब बात करते हैं टोटल तेरह प्रकार के जो विटामिन है, vitamin A, vitamin B one, B two, B three, B five, B six, B seven, B nine, B twelve, vitamin C, vitamin D, vitamin E और विटामिन के। टोटल मिलाकर कितने हो गए? तेरह हो गए। अब इनमें से कितने विटामिन जल में घुलनशील है और कितने विटामिन आपके वसा में घुलनशील है, ये भी हम समझने का प्रयास करेंगे। चलिए, जल में घुलनशील विटामिन की हम बात करें तो टोटल जल में घुलनशील विटामिन आपके कितने हैं? दो हैं। वो बी के कितने टाइप थे? तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, ये आपके क्या हैं? विटामिन बी के ही एक प्रकार हैं। तो याद रखिएगा, विटामिन बी और विटामिन सी क्या है आपके? बी और सी पानी में घुलनशील है और आपके A D K E, A D E और के, ये किस में है आपके? वसा में घुलनशील विटामिन है। तो इसको ध्यान रखिएगा, एग्जाम में अक्सर पूछा जाता है। जल में घुलनशील विटामिन आपके दो हैं, बी और सी। वसा में घुलनशील आपके कितने विटामिन है? चार हैं। कौन कौन से आपके हैं? ए, डी, ई और के। ए, डी, ई, के और जल में घुलनशील बी और सी। फिर रिपीट करूंगी, वसा में घुलनशील विटामिन आपके ए, डी, ई, के और जल में घुलनशील विटामिन आपके बी और सी है।
चलिए याद रखिएगा, ये आपके तेरह विटामिन का पूरा लिस्ट है, किस विटामिन की कमी से कौन सा रोग होता है और उनका रासायनिक नाम क्या है, ये अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। रासायनिक नाम भी याद रखना है आपको, अगर एग्जामिनर पूछे तो आपको पता होना चाहिए। विटामिन ए का वैज्ञानिक नाम क्या है, तो इसका रासायनिक नाम है आपका रेटिनॉल। इसकी कमी से क्या होती है, वर्णांधता होती है। विटामिन बी वन की कमी से क्या होता है, बेरी बेरी होता है, और इसका वैज्ञानिक नाम या रासायनिक नाम क्या है आपका, थायमिन है। विटामिन बी ट्वेल्व का क्या है रासायनिक नाम, तो राइबोफ्लेविन है। इसकी कमी से पेलेग्रा होता है, ये भी एक प्रकार की बीमारी है, ठीक है। विटामिन बी थ्री का रासायनिक नाम नियासिन है। त्वचा का श्वेत होना, आप देखते होंगे ना कहीं कहीं पर त्वचा क्या होती है, सफेद दिखाई देती है, तो वो किसकी कमी के कारण होती है, विटामिन बी थ्री की कमी के कारण होती है। मानसिक रूप से मंद होना, विटामिन थ्री अगर इसकी कमी होती है तो क्या होता है, लोगों का जो सोचने समझने तर्क करने की क्षमता होती है वो धीम होने लगती है, इसीलिए हम इसे कहते हैं मानसिक रूप से मंद होना। विटामिन बी फाइव की हम बात करें तो इसका रासायनिक नाम पेंटोथेनिक है। इसकी कमी से त्वचा का फटना होता है। विटामिन बी सिक्स को हम पायरोडिक्सिन कहते हैं, इसकी कमी से एनीमिया होता है, त्वचा का रोग होता है। विटामिन बी सेवन का रासायनिक नाम बायोटीन होता है। बालों का गिरना, शरीर में दर्द और पैरालिसिस होता है ना, जो प्रॉब्लम आप लोग देखते होंगे वो किसकी कमी से होता है, विटामिन बी सेवन से होता है। विटामिन बी इलेवन, ये folic acid, vitamin B eleven हो गया और आपका बी वन हो गया और बी ट्वेल्व हो गया, इनका कम से कम रासायनिक नाम याद रखिएगा, ये क्योंकि अक्सर आपको देखने को एग्जाम में मिलेंगे ही। विटामिन बी ट्वेल्व, अच्छा फॉलिक एसिड इसका रासायनिक नाम है, इसकी कमी से क्या होगा, एनीमिया और पेचिस होगा। विटामिन बी ट्वेल्व से क्या होता है, साइनो साइनोकोबालामिन होता है, मतलब इसका रासायनिक नाम है, इससे पीलिया और एनीमिया की समस्या होती है। विटामिन सी एस्कॉर्बिक एसिड कहते हैं, और विटामिन सी डी ई के, इनको तो किसी भी हालत में आपको इनका रासायनिक नाम याद रखना ही रखना है, क्योंकि डायरेक्ट सवाल इन्हीं से कर देते हैं। विटामिन सी अब लेवल बढ़ चुका है, उसी आधार पर तैयारी करना है आपको। विटामिन सी का वैज्ञानिक नाम, रासायनिक नाम क्या है, एस्कॉर्बिक एसिड। इसकी कमी से स्कर्वी होता है, मसूड़ों में सूजन आता है। और विटामिन डी, ये हमें किससे मिलता है, विटामिन डी हमें सूर्य की किरण से मिलता है, और इसकी कमी से क्या होता है, रिकेट्स होता है। विटामिन ई, इसका टोकोफेरॉल एक कैप्सूल भी आता है, इससे क्या होती है, प्रजनन क्षमता भी प्रभावित होती है। और हम लोग जब बाल ज़्यादा झड़ता है तो हम लोग को एक कैप्सूल मिलता है विटामिन ई का, तो वो भी हम लोग लेते हैं, तो याद रखिएगा, ठीक है। टोकोफेरॉल। विटामिन की, विटामिन के, आप देखते होंगे जब हमारा हाथ कटता है तो तुरंत हमारा कुछ कुछ सेकंड बाद हमारा खून रुक जाता है। किसके कारण? खून का थक्का जमने के कारण। अगर खून का थक्का जम रहा है तो वो ब्लड रुक जाता है, लेकिन अगर किसी में विटामिन के की कमी है तो खून का जो थक्का होता है वो नहीं जमता है। तो इसीलिए विटामिन के क्या है, आपके लिए महत्वपूर्ण है। चलिए अब हम बात करते हैं वसा का। वसा भी क्या है, जरूरी है। जितने भी उटपटांग खाने होते हैं ज्यादातर वसा, फैट आपको वहीं देखने को मिलेगा। तो वसा भी क्या है, हमारे पोषक तत्वों में से एक महत्वपूर्ण पोषक तत्व है। कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन के अलावा वसा महत्वपूर्ण पोषक तत्वों में से एक है जो चयापचय प्रक्रिया के स्वस्थ संचालन के लिए ऊर्जा प्रदान करने में सक्षम है। ये भी क्या करते हैं, ऊर्जा प्रदान करते हैं। यह एक आवश्यक पोषक तत्व है जो हमें स्वस्थ रखने के लिए आवश्यक होते हैं। देखिएगा जो ज़्यादा वसा का सेवन करते हैं उनके शरीर में एकदम चिकनाहट रहता है। तो ये किसके कारण होता है, वसा के कारण होता है। सभी संतृप्त खराब वसा, संतृप्त असंतृप्त का मतलब आपको पता होना चाहिए। संतृप्त का मतलब होता है खराब वसा और असंतृप्त का मतलब होता है अच्छा वसा। वसा को हमारे दैनिक आहार में शामिल करना आवश्यक है। क्लियर हुआ? तो वसा दो प्रकार के हो गए, एक तो संतृप्त वसा और एक हो गया असंतृप्त वसा। इसे भी हम समझने का प्रयास करेंगे। संतृप्त वसा क्या होता है, आपकी ना हेल्थ के लिए बहुत ज्यादा नुकसानदायक होता है। वो आपके हृदय को क्या करता है, नुकसान पहुंचाता है। वसा हमारे आहार के मुख्य घटकों में से एक है और यही शरीर में अनेक कार्य करता है। वसा शरीर के लिए उपयोगी है, किंतु इसकी अधिकता हानिकारक भी हो सकती है। यह मांस तथा वनस्पति समूह दोनों प्रकार से प्राप्त होती है। इससे शरीर को दैनिक कार्यों के लिए क्या होती है, शक्ति प्राप्त होती है। तो ये किसकी बात हो गई, वसा की बात हो गई। पशुओं से मिलने वाली वसा जैसे मक्खन, घी है तथा वनस्पति स्रोत से मिलने वाली वसा जैसे वनस्पति तेल। वनस्पति तेल क्या क्या है आपका, मूंगफली तेल है, सोयाबीन का तेल है, सरसों का तेल है, है ना। और ये सभी तेल क्या है आपके वनस्पति तेल में आते हैं और यही आपके क्या है, वसा का एक प्रकार है। दृश्य वसा का ये उदाहरण, क्योंकि आप इन्हें क्या करते हैं, साक्षात देख लेते हैं। अदृश्य वसा सभी भोज्य पदार्थों में थोड़ी मात्रा में उपलब्ध रहती है, जैसे दाल, अनाज, सूखे मेवे, दूध, अंडा, मांस। मांस भी जो ज्यादा खाते हैं उनके शरीर में भी आपको देखने को मिलेगा चिकनाहट अधिक रहता है। तो ये सब किसके कारण होता है, वसा के कारण। वसा क्या करता है, हमारे शरीर को चिकना बनाता है। वसा दो प्रकार के होते हैं, एक तो आपका संतृप्त वसा होता है और एक आपका असंतृप्त वसा होता है। ये जो वसा होता है ये क्या होता है, हमारे लिए नुकसानदायक होता है। ये हमारे हृदय को क्या करता है, प्रभावित करता है। और ये वाला जो असंतृप्त वसा होता है ये हमारे हेल्थ के लिए क्या होता है, अच्छा होता है।
सबसे पहले बात करते हैं, चलिए संतृप्त वसा की। क्या है संतृप्त वसा? तो संतृप्त वसा सामान्य ताप पर क्या रहता है? ठोस रहता है। अब एग्जामिनर आपसे क्या करता है, संतृप्त वसा और असंतृप्त वसा में अंतर पूछ देगा और लिख देगा, मतलब स्टेटमेंट दे देगा और बताइए किस वसा की पहचान है। तो याद रखिएगा जो संतृप्त वसा होता है वो सामान्य तापमान पर क्या रहता है? ठोस रहता है। लेकिन जो असंतृप्त वसा होता है वो किसी भी तापमान पर भी क्या रहता है? द्रव अवस्था में रहता है। तो ये दोनों में क्या है? मेन अंतर है। संतृप्त वसा सामान्य ताप पर ठोस रहता है, साथ ही ताप बढ़ाने पर या गर्म करने पर हाथ में लेकर रगड़ने पर भी पिघल जाता है। मक्खन, शुद्ध घी, वनस्पति घी, नारियल और ताड़, याद रखिएगा मक्खन, घी, घी भी क्योंकि जमते हैं, वनस्पति घी, नारियल, ये सभी आप देखेंगे अगर आप सामान्य ताप पर छोड़ देंगे तो ये क्या होते हैं? ये जमे हुए होते हैं। लेकिन आप अधिक टेम्परेचर में रख दो या आप उसे गर्म कर दो तो क्या होते हैं? पिघलने भी लगते हैं या पिघलने लगते हैं। तो ये सभी क्या है? ताड़ का तेल आपके संतृप्त वसा के प्रमुख स्रोत हैं। इसे सीमित मात्रा में ही लेना चाहिए। मक्खन ज्यादा खाओगे तो वो भी नुकसान करता है, घी भी जो आपका होता है अत्यधिक मात्रा में लोगे तो ये क्या करता है? आपके हृदय गति को प्रभावित करता है, क्योंकि ये कोलेस्ट्रॉल को बढ़ाता है। वैसे तो घी हमारे भोजन के पाचन के लिए बहुत अच्छा होता है, लेकिन अधिक मात्रा में कोई भी चीज क्या होता है, हमारे लिए नुकसानदायक भी होता है। हृदय रोग संतृप्त वसा के अत्यधिक सेवन के कारण ही होता है। याद रखिएगा हृदय रोग किसके कारण होता है? तो हृदय रोग आपके संतृप्त वसा के अधिक सेवन के कारण होता है। अब हम बात करते हैं दूसरा आपके असंतृप्त वसा के। तो वसा दो प्रकार के हो गए, एक तो संतृप्त वसा और दूसरा आपका असंतृप्त वसा। जबकि असंतृप्त वसा सामान्यतः सभी तापमान पर पिघली अवस्था में होते हैं। असंतृप्त वसा के प्रमुख स्रोत मूंगफली, सरसों और जैतून के तेल हैं। आप वनस्पति तेल देखते होंगे तो वो हमेशा क्या होते हैं? पिघली अवस्था में। आपने कभी देखा है राई के तेल को जमते हुए? क्या आपने सोयाबीन के तेल जो जिसे आप अक्सर रिफाइंड तेल कहते हैं, तो आप इन्हें कभी जमते हुए नहीं देखते होंगे। तो ये क्या है? आपके संतृप्त वसा के उदाहरण हैं। असंतृप्त असंतृप्त वसा के उदाहरण है। असंतृप्त वसा का सेवन फायदेमंद है क्योंकि ये क्या है, हालांकि इसकी अधिक मात्रा कोलेस्ट्रॉल के स्तर को बढ़ा सकती है। निश्चित रूप से वसा की अधिक मात्रा हमें नुकसान पहुंचाती है, लेकिन संतृप्त के अपेक्षा आपका जो असंतृप्त वसा है वो हमारे हेल्थ के लिए क्या होता है, बहुत अच्छा होता है। रोज रुक्षांश, यहाँ से सवाल सीटेट डायरेक्ट करता है और कई बार किया हुआ है कि बताइए रुक्षांश क्या है। तो ये क्या होता है, हमारे कई प्रकार के हम फल फूल सब्जियां खाते हैं ना, तो रेशे के रूप में जो हमें मिलता है, जो हमारे शरीर के लिए अच्छा होता है, उपयोगी होता है, महत्वपूर्ण होता है, इसे ही हम क्या कहते हैं, रुक्षांश कहते हैं। इसे फाइबर्स भी हम कहते हैं।
ये कुछ भोज्य पदार्थों में पाए जाने वाला तंतुमय पदार्थ या फाइबर्स मटेरियल है। बोलते हैं ना फाइबर्स भी बहुत जरूरी है हमारे लिए। तो यह शरीर की वृद्धि में सहायक नहीं होते, हमारे शरीर की वृद्धि में सहायक नहीं होते, क्योंकि हम इसका पाचन नहीं कर पाते हैं, इसे हम डायरेक्ट नहीं ले पाते हैं। कब्ज को रोकने हेतु अधिक मात्रा में भोजन में इसे क्या किया जाता है, मिलाया जाता है। किसे? आपका फाइबर्स मटेरियल्स को या रुच्छांश को। ये सब्जियों फलों में आपको देखने को मिलेगा। इसके मुख्य स्रोत हैं सलाद, अनाज की बाह्य परत, ताजे फल, सब्जियां, साबुत अनाज एवं दलिया। तो ये सब जो आप खाते हैं ना, तो इन्हें हमें क्या मिलता है, हल्की मात्रा में मिल जाता है, क्योंकि ये हमारे लिए क्या होते हैं, आवश्यक होते हैं। चलिए, तो हमने क्या पढ़ा आज की कक्षा में? हमने देखा भोजन और पोषण, और भोजन और पोषण से मिलने वाले जो महत्वपूर्ण पोषक तत्व होते हैं, चाहे वो विटामिन हो, प्रोटीन हो, खनिज हो, खनिज लवण हो, चाहे आपका कार्बोहाइड्रेट हो, वसा हो, ये सभी हमारे लिए उपयोगी होते हैं। ये सभी हमने समझा, इनकी कमी से होने वाली बीमारी को भी हमने देखा। एग्जाम में अक्सर यहाँ से सवाल देखने को मिलते हैं। अगली कक्षा में हम नए टॉपिक में मिलेंगे, अगले नए टॉपिक के साथ। आज के लिए इतना ही, थैंक यू.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम कोको।